मंच्पर पस्तित मंत्री मंडल के मेरे सहयोगी स्रिमान श्रिपाद एशो नायक जी हर्याना के मुखमंत्री स्रिमान मनोहलाल जी खटर पुरस्कार पाने वाले सभी साथी आयुष अभियान से जुड़े हुए सभी प्रोफेशनल्स अधिकारिगान देवी और सज्जनों देश में फिट इंडिया मूवमेंट उसकी शुरुवात के अगले ही दिन आयुष और योग से जुड़े कारकम में आना मैं मानते हुए का द्भूस है योग है आयुष और योग फिट इंडिया मूवमेंट के बड़े मजबुत पिलर है साथ क्यों आज यहां तीन कारकम हुए है दो हमारी परंपरा हमारी विरसाथ विरासत के पुरुस्कार और सम्मान से जुड़े हैं और एक हिल्थ केर इंफरस्ट्रक्चर से जुड़ा हुआ है आज हर्याना में दस आयुष हिल्थ और वैलनेस सेंटर्स को लांच किया गया है और इसके लिए मैं हर्याना वास्यों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ हर्याना के मुख्यमंत्री आजकल हर्याना के गावों में यातना चल रही है उनकी और लगातार वो कठोर परिश्रम कर रहे हैं और उसका परणाम में देख रहा था कि बोली नहीं पा रहे हैं हावाज खराब होगी यह हम लोगों का प्रोफेशनल हजाड है चुनाव के दुनों में मुझे भी इस मुसिवत से गुजरना पड़ता है लेकिन एक रहस्चे में बता दू योग प्राणायम और आयुर्वेद यह तीनों का मैं भरपूर उप्योग करता हूं और उसके कान मेरी गाड़ी चलाती है तो हर्याना में भी अब आयुश के वेलनेस सेंटर शुरू हुए हैं मैं मनोर लाल जी को कहूंगा कि जरा गले को ठीक करवाईए वहाँ जाके मुझे योग के साध्यों को योग की सेवा करने वालों दुनिया भर में योग का प्रचार प्रसार करने वाले साथ्यों और संस्ताओं को पुर्षकार संपने का मोका भी मिला है इन में इतली और जापान के भी साथी हैं जो दसकों से योग के प्रचार प्रसार में जूटे हैं एंटोनियेटा रोंजी उन्होंने बिते चार दसकों से पूरे योड़प में सर्वय योग इंटरनेशनल के जरिये योग के प्रचार प्रसार में एक प्रकार से हंड्रेड परसंट डेडिकेशन बहुत बड़ा योग जान के इसी तरह जापान योग निकेतन के पूरे जापान में हजारों योग केंदर हैं और ये संस्था भी करीब करीब 40 सान से जपान को योग से निरोग रखने का महान काम कर रही है पुरसकार पाने वाले सभी साथियों को मैं बढ़ाई देता हूं और उनकी ये सेवाएं उनका ये मिशन समाज जीवन में सूख समरुद्य और शान्ति लाने में भावती सभलता प्राप्त करें इसकी मैं काम ना करता हूं कुछ देर पहले आयुश्पद्धि को सम्रुद्य करने वाली 12 महान हस्तियों के सम्मान में डाक टिकट भी जारी किया गया है यह वो साथी हैं जन्होंने अपना पूरा जीवन लोगों के उप्चार में लगा दिया किसी ने योग को माध्य मनाया तो किसी ने अईरुवेद को किसी ने युनानी से जन सेवा की तो किसी ने होमियोपेदी से लोगों के जीवन को रोग मुक्त किया मैं डाक विभाग को विशेश रुप से बढ़ाई दूँगा और दो कारण से डाक टिकेट को इमोधी प्राइमिस्टर बना उसके बाद थोड़ी निकल दई है डाक टिकेट तो पहले से चल दई है भारत आजाद हुआ उसके पहले से डाक विभाग चल रहा है लेकिन परमपरा ऐसी बनी है कि बड़े बड़े नाम हो टीवी पे चमकते हो नेता कहे जाते हो तो डाक टिकेट है उन्हीं की बनती है आविवेद के लिए खब जाने वाले की भी डाक टिकेट हो सकती है क्या और ये यही तो बदला हुआ हिंदुस्तान है और दूसरी महत्र की बात एकी सेट में बारा डाक टिकेट इतनी बड़ी मात्रा में एकी साथ कभी भी नहीं होता है बहुत रैर कुछ होकेशन होंगे आज एक पूरा आयुष्का परिद्रश्य और परंपरा इनको समाहित करने का एक प्रयास दाख विभाग ने किया है मैं डाक विभाग को इसके लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ और इसको जब कंसेप्ट्यूलाइज किया इस विचार को तब हमारे मनोच सिनाजी मिनिस्टर थे तो वो नीचे बैठे हैं मुझे विश्वाथ है कि पोस्टर स्टैम आयूश के प्रती देश वाज्यों में नई सोच को विच्शित करने में मजद करेंगे भाग और भहनो आज जो डाक टिकट जारी किये गए हैं उनमें एक की तरफ में ध्यान दूँँगा पैसे त्रिगुणा जी का तो परिवार ही यहां मुझूद है और कई जिनके डाक टिकट उनके परीजन यहां आज उनके भी दर्शन करने का अफसर मिल रहा है लेकिन एक मैं उल्ले जुरू करना चाहूंगा उसमें एक डाक टिकट है दिन्शो महता जी का अब यह नाम चर्चा में बहुत कम आता है लेकिन दिन्शो महता जी गांदी जी के पर्सनल फीजिशन थे और वो नेचरो पधी को समर्पित थे पूरी तरह अपना जीवन की हर चीज में नेचरो पधी सबसे पहले रहती थी और उसका प्रभाव गांदी जी के जीवन पर भी था और गांदी जी कहते थे कि प्राकृतिक चिकित्सा नेचरो पधी प्राकृतिक चिकित्सा जीवन जीने का तरीका है यह किसी इलाज का तरीका नहीं है यह इस बात में बहुत बड़ी ताकत है जो गांदी जी ने रही है उन्होंने ताउम्र इस बात पर अमल किया और प्राकृतिक चिकास्था पद्धदी को जीवन का आधार बनाया साथ्यों गांधी जी ने जो सिखा था उसके पीछे भारत की प्रिवेंटिव और क्यूरेटिव हेल्ट केर से जुड़ी एक समरुद्ध बिरासत रही है हमारे पास हजारों वर्षों पुराना लिटरेचर है वेदों में गंबीर बिमार्यों से जुड़े इलाज की चर्चा है लेकिन दुर्भाग से हम अपनी इस पुरातन रिसर्च को ज्यान के इस खजाने को आधुनिक्ता से जोड़ने में इतने सफर नहीं हो पाए और इसी स्थिति को बीटे पाँच वर्षों में हमने लगातार बदलने का प्रयास किया है उसकी एक सेंटिटी बने उसका एक साइंटिफिक वर्जन तयार जो लेब में के अंदर तरहासा गया हो जिसको मेडिकल साइंस की दुनिया समझ सके इस रूप में उसका प्रस्तुजी करना हो और इसी के तहट आईउश को भारत के हिल्टेर सिस्टिम का अहम हिस्टा बनाने पर बल दिया जा रहा है मुझे बताया गया है कि आईउश परिवार में सोवा रिक्पा सिस्टिम को शामिल किया गया है और हमारा जो लेह लटाथ है वहाँ पर अब उसका एक अंतराश्य स्तर का सेंटर विक्षित किया जा रहा है आयुरुबेद योग और नेचुरुपति युनानी सिद्धा और हुम्युपति इसके बाद सोवा रिक्पा आयुश परिवार का चठ्ठा सदस्य हो गया है और इस इनिसिटिव के लिए भी मैं मंत्री जी को और उनके विभाग को बहुत बहुत बदाई देता हूँ अगर भारत के हेल्थ केर सिस्टिम को ट्रांस्फॉर्म करना है स्वस्त समाज का निर्मान करना है तो हमें होलिस्टिक सोच के साथ काम करना होगा पारंपारिक और आधुनिक इलाज की साजा ताकत को मजबूत करना होगा आयूश और मोडर्न हेल्थ केर का एक साथ एक बराबर विकास होगा तभी बहतर स्वास्त समाधान हम तयार कर पाएंगे साथ आयूश मान भारत योजना इसी सोच का परनाब है इसमें प्रिवेंटिव हेल्थ केर को ध्यान में रखते हुए हेल्थ और वेल्नेस सेंटर खोले जा रहे हैं और दूसरी तरफ गंभी बिमारी के मुप्त इलाज के लिए पी-एम जनारोग्य योजना चलाई जा रही है पी-एम जय हेल्थ और वेल्नेस सेंटर प्रिवेंटिव और एफुर्डेबल हेल्थ केर का एक अनूठा और अभुत्पुर्वा मोडल है इन सेंटर्स में प्रिवेंशन के भी उपाए है और क्योर की भी व्यवस्ता है साथ जब हम देश में डेड़ लाख हेल्थ और वेल्नेस सेंटर खोल रहे हैं तो आयूश को भी हमने हमारा को ट्राविलर बनाये हैं साती बनाये हैं हम उसको भूले नहीं है देश बर में साड़े बारा हजार आयूश सेंटर बनाने का भी लक्ष है जिसमें से आज दस आयूश हेल्थ और वेल्नेस सेंटर का उद्गाटन जो कि हरियाना के लिए किया गया और वीडियो कांफरंसे करने का मुझे मुझे मौका मिला और वहां भी बहुत बड़ी तादाद में हरियाना के उत्साही लोग मुझे नजर आ रहे हैं हमारी कोशिस है कैसे चार हजार आयूश सेंटर बारा साड़ा बारा हजार में से चार हजार इसी वर्स हम कर देना चाहिए एक तिहाई काम इसी वर्स करने का इरादा है और बारा आजार का मतलब होता है कि करीब करीब हर ब्लॉक में एक बन जाएगा जहां तक एफ़र्डिबिलिटी की बात है तो आईश्मान भारत ने गरीब से गरीब व्यक्ति को बहतर स्वास्त का विस्वाथ दिया है आईश्मान भारत योजना के तहर जितने मरीजों को अब तक मुप्त इलाज मिला है वो अगर इसके दायरे में न होते तो उने देखिए आईश्मान भारत योजना ने कैसा कमाल किया है तो समय ज्यादा नहीं हुआ है जिन लोगों ने अईश्मान भारत योजना का लाब लिया है अगर यह योजना न होती है और उनको इसी प्रकार की मुसीबत से निकलने के लिए ट्रिक्मेंट लेनी पड़ती तो हमारे देश के इन गरीब परिवारों के 12,000 करोड रुपिय का खर्चफ हुआ होता 12,000 करोड रुपिय है एक प्रकार से देश के लाखों गरीब परिवारों के 12,000 करोड रुपिय की बच्चत हुई है और हमारे देश में पतानी माहोल ऐसा है कि अगर आज मोदी ने 12,000 करोड की कोई योजना गरीबों के लिए गोशित करते हैं तो अख़बारों में कल हेड्लेंट छप जाएगी कि मोदी ने 12,000 करोड रुपिय इस सहज व्यवस्ता से 12,000 रुपिय करोड रुपिय बच जाए गरीब बिमारी से भार आ जाए परिवार में गरीबी से लड़ने की ताकत आ जाए उस तरब किसी का ध्यान जाता नहीं है जब मुल्वुद परिवर्तन होते हैं वो तुरंथ न उसकी कोई ग्लैमर होती है न कोई बड़ी तामजाम होता है और नहीं तुरंथ उसकी भावाई होती है इसलिए नजर नहीं आता है लिकिन कितना बड़ा परिणाम आता है ये इस प्रहाश से नजर आएगा आप कल्पना कर सकते हैं कि जब आईश्मायन भारती जैसी योजना नहीं थी तब गरीबों को इलाज के लिए कितनी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है इलाज का खर्च उन्हें और गरीब बना देता था साथियों प्रिवेंशन और एफ़र्डिबिलिटी के साथ साथ देश में जरूरी इंफरस्ट्रेक्टर पर भी तेज़ी से काम चल रहा है दो दिन पहले ही सरकार ने देश बर में 75 नए मेडिकल कॉलेज बनाने का भी फैस्टाल गिया है हमारी कोशिश हैं देश के हर जिले में एक मेडिकल कॉलेज बनाने के लक्ष की तरफ हम कदम आगे बढ़ा रहे हैं इससे गंभीर बिमारियों के इलाज के लिए सुवी धाओं में बढ़ोती तो होगी ही साथ ही MBBS की करीब 16,000 सीटे बढ़ेगी और अभी अभी हमने जो नेशनल मेडिकल कमिशन का कानून पारित किया है पार्लामेंट में देश में मेडिकल एजुकेशन और इससे जुड़े इंफरस्ट्रक्टर को मजबूत करने में ये नई कानूनी विवस्ता बहुत बड़ी भूमिका निभाने वाला है साथ को सिर्फ मोडन मेडिसिन ही नहीं आयुष की शिक्षा में भी अधीक और बहतर प्रोफेशनल्स आएं इसके लिए आवशक सुधार किये जा रहे हैं विशेश तोर पर जिस प्रकार टेक्नोलोजी का उपयोग किया जा रहा है वो आयुष को भविश के लिए तयार करने में बहुत मदद करेगा आयुष ग्रीड का आइडिया पूरे देश में जैसे वन नेशन वन टैक्स है वन नेशन वन मोबिलिटी कार है उसी प्रकार से अब पूरे देश में आयुष ग्रीड काने का आइडिया ये भी बहुत प्रसंशनी है इससे आयू से इस विशे के साथ जुड़े हुए अनेग जो साइलोस है तुकड़ों में बिखरा हुआ जो माहूल है इन सब को एक कर करके एक होमोजीनियस विवस्था इसको बनाने में बहुत बड़ी सफ़ता मिलेगी भाई और भेनों आयूस काम मेडिकल का जो यह अधुनिक इंफासक्टर तयार हो रहा है उसके लाब भी व्यापक है हेल के साथ साथ यह भारत में रोजगार निर्मार का बहुत बड़ा जरिया साबित हो रहा है विश्थ तोर पर छोटे छोटे गाउं कस्वों टियर टू टियर थी शहरों के युवाज साथियों उनको मेडिकल और परामेडिकल एजुकेशन घर के पास ही मिलने की संभावना बनी है नए एस्पिताल बनने से मेडिकल से जुड़ा एक पूरा इको सिस्टिम यहां डेवलप हो रहा है इन में कम पड़ लिखे युवाओं से लेकर डिग्री डिपलोमा धारक युवा साथियों को भी रोजगार के नए इस अवसर उपलब्द होने वाले हैं बाई और बहनों आज जब हम फाइव ट्रिलियन डॉलर एकोनामी के लक्ष को लेकर चल रहे हैं तब आयूश की बहुत बड़ी भूमी का रहने वाली है आने वाले कुछ सालों में भारत में प्रेवेंटिव हेल्थ केर मार्केट का भी बहुत विस्तार होने वाला है हमें अपने प्रिवेंटिव हेल्थ केर सिस्टिम को पूरी दुनिया के लिए एक आकरशक ब्रांड के रूप में विख्सित करना होगा दुनिया के सत्तर देशों सेबंटीन के देशों के साथ हमने जो समझोते किये हैं अभी हमें इसमें और गति लाने के ज़रूत है साथियों योग तो आज पूरे विश्व में जीवन का एहम हिस्सा हो चुका है और मजा यह है कि कोई योग को क्वेस्टन नहीं करता है तब कट विन्स है है सरी रास्ता है शएक कि ही और आप खिAdam और 1999 मेराry काम नहीं करता है लेकिन और यह नहीं कहता कि रास्ता गलत है कोई नहीं कहेगा तो यह बहुत बड़ा है होता है हिंदु दुनिया का कोई भी व्यक्ति जो भाषा भी नहीं जानता है भारत के वीशे में कोई अता पता नहीं है वो भी अगर योग की बात आती है तो लगत्यों लगता है अच्छा होता मैं जूर जाता हुआ कि यहने सद्यों से हमारे महापुरुषों ने इस एक विधा को लिए जो समर्पन किया है उस समर्पन ने दुनिया के वैलनेस में कितना बड़ा कॉंटिब्यूट करता है इसका आज हम गर्व के साथ संतोस ले सकते हैं कि बीते पांच वर्षों मैं अंतराश्य योग दिवस पर दुनिया भर में जो उत्सा योग के लिए दिखा है वह भुत्वर्व है और मेरा तो क्या हो गया है कि मैं दुनिया में कहीं पर भी जाता हूं कितना ही बड़ा लीडर हो बात की शुरूबाद योग से ही होती है शाहिद ही कोई लीडर होगा जिसने मेरे साथ पांदस मिरीट योग के सबंद में बातचीत करने में नख पाई हो कुछ लोगों ने जानना चाहा है कुछ लोगों को मैंने बात में लीटरचर भेजा है कुछ लोग अपने आप ट्रक्टिस भी कर रहे है अभी अभी थोड़ा बडलावाया है अभी मैं भुटान गया था तो योगा के बडला मैन वर्सिस वाइल्ड का डिबेड़ ज़्यादा हो रहा था आज योग वैलनेस के साथ साथ दुनिया को भारत के साथ जोडने का भी बहुत बड़ा माज्यम बन रहा है याने योग की एक नई डेफिनिशन अब उभर करके आई है योग शरीर मन बुद्धी आत्मा को तो जोड़ता था अब योग दुनिया को भी जोड़ता है अब हमें योग के अलावा आयूश की दूसरी विधाओं को भी दुनिया भर में पहुंचाने के लिए प्रयास करना है और मैं यहां बैठे हुए उसी दुनिया के लोग है इसले मैं कहना चाहूँगा योग ने खिड़की खोल दी है दरवाजा खुलने में देर नहीं लगेगी और योग के पीछे पीछे आयूरुबेद भी चलेगा होमेबधी भी चलेगी नेचरों सब कुछ गुज जाएगा आपके दिल दिमाग में पुरी दुनिया होनी चाहिए और दुनिया जो भाषा में समझे उस दहशा में वहां जाने का तरीका दून ना चाहूँगा बहुत दिन अपने अपने आपको सिकूर करके रखाएजी वक्त बदल चुका है दुनिया इंतिजार कर रही है चलिए निकल पढ़िए साथ यो अपनी पुर्यानी परंपराओं को भूला देना और फिर कोई दूसरा बता है तो उसे नए सिरे से शिखना इस आदत को भी हमें बदलना है हल्दी मैं हरान हुझे हम लोगों के जिवन में हल्दी हर उपचार में है लेकिन हमें उसका मुल्य तब तक नहीं था जब तक की दूनिया ने हल्दी पर पेटेंग कराना शुरू न किया यानि कहीं वाया किसी देश से कुछ चीज आती है तब हमको ध्यान होता है अरे यार यार यह तो हमारे यह ऐसे ही घरों में होता है हमने इस आदत से भाराना हमें अपनी चीजों पर भरोसा होना चाहिए विश्वास होना चाहिए आत्म विश्वास होना चाहिए और दुनिया को जीतने का यह तरीका है इस बात को लेकर के चलना भी चाहिए मैं आपको एब उधान देता हूँ आज हम देखते हैं कि जिस भोजन को हमने छोड़ दिया उसको दुनिया ने अपनाना शुरू कर दिया जो जव हो जवार हो राजी हो कोदो हो सामा हो बाजरा हो सामा हो कुछ लोगों को नाम भी मालू नहीं हो देए ऐसे अनेक अनाच पहले हमारे जीवन की रोज मरा की जिन्दिगी का हिस्सा था खान पान का हिस्सा हुआ करते थे लेकिन वक्त बदल गया हम लोग आउटडेटेड लगने लगे भाई रहता था यह खाएंगे दैर दुनिया को कैसे लगेंगे यह तो पुरान पंथी है यह बेकार है उसको तो नई चीज आती नहीं है कुछ समझता नहीं ऐसे ही मानेंगे तो हम लें छोड़ दिया लेकिन धीरे धीरे हमारी कि यह सारी चीजे थालिया से गायव होती गई यह गर्मेशाइज बनाना भी अब तो नहीं आता होगा कई परिवारों को यह खाए मतलब गरीब उसको टैग लगा दिया तो फिर मैं गरीब नहीं हूँ कि कहने के लिए भी उससे खाली छोड़ दी यह बड़ा मनोवेग जया नहीं कि इतना पड़ी विकृत यह बार यहाई है लेकिन अब क्या हुआ अब हम देख रहे हैं इस पोशक आहार की पू कि मैं लेने को लिए भी तयाब नहीं होता था वो सेंक्डों रुप्य किलो के हिसाब से अज दुनिया के लोग जूट रहे अब हमारे बिहार के तरफ आप जाएंगे वहां कि सारो मखना है अब अब दीर दीर इतना पप्लर हो रहा है लोगों को लगता है कैल्सियम है आयन है तो इससे बढ़िया कोई जो ही नहीं सकता है अब दीर दीर उसकी अब हमारा काम है कि उसका ग्लोबल मार्केटिंग कैसे हम खड़ा करें पैकेजिंग बढ़िया कैसे करें और उसको जो भासा में समझाता है कैसे समझाए मैं समझता हूं कि बहुत सी बाते हैं अब समय आ कि देश को मिलेट रिवेडिशन पर काम बढ़ाना होगा किसान मिलेट उगाएं और फूट प्रोसेसिंग से जुड़े हमारे उद्योग उनसे ऐसे आकर से प्रोड़क्ट तयार करें जो हर पीडी को पसंद भी आएं और उनके खान पान का हिस्सा भी बढ़े हैं कि अहम बात यह है कि मिलेट हर प्रकार की मिट्टी में उपता है और पानी अगर कम भी है तो भी वो अपनी सेवा करना छोड़ता नहीं है यानि भारत के पास एक बहुत बड़ा एड़वांटिज है हम पूरी दुनिया के लिए मिलेट का उत्पादन कर सकते हैं इससे प्रिवेंटिव हेल्ट केर के ब्राउन के रूप में भारत का नाम भी होगा मानवता की सेवा भी होगी और किसान की आमदनी भी बढ़ेगी भाई और बहनों आयूश का एक और पहलू है जिस पर हमें और गंबीरता से काम करने की ज़रूत है भारत में मेडिकल टुरिजम निरंतर बढ़ रहा है लेकिन अभी भी इसमें बहुत अधिक संभावनाएं पड़ी हुए मेडिकल और मेडिटेशन इसके लिए जो भी जरूरी इंफरसेक्टर है उसको राज्य सरकारों की मदद से तैयार किया जा रहा है अब हैरान होंगे हैं दुनिया के फाइव स्टार होटेल में अगर जीम है तो बगल में योगा रूम भी बन गए है बटल आप सुरूर हुआ है एरपॉर्ट के जो विए पिलांज होते हैं उसके साथ योगा रूम आजकल बन रहे हैं हम किस प्रकार से चीज़ों को ले जाते हैं इस पर डिपेंड करता हैं मेरा आईउस मंत्राने से विशेश आगर रहेगा कि अलग-अलग मंत्रालयों और विभागों से इस बारे में संपर करते रहें मेडिकल टूरिजम को हमें देश के हर हिस्से में ले जाना है विशेश तोर पर नौर्थ इसमें इसके लिए बहुत संभावना है साथ को यह तमाम प्रयास जब हम सामोहिक रुप से करेंगे तो हमारी पारंपारिक चिक्रित सा पत्रती से 21 सजी के भारत की नए भारत की सहद भी बनेगी और सम्रुद्दी भी आएगी अब मैं फिर एक बार सभी पुरस्कार विजयताओं को मैं बहुत बहुत बथाई देता हूँ आप देश और दुनिया को फीट बनाए रखने के लिए ऐसे ही काम करते रहें इसी कामना के साथ आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद सबस्कार